आज फिर से हम हमारे न्यू डाइट सिस्टम के फाउंडर हमारे गुरू जी श्री चवान जी के साथ फिर जुडेंगे जैसे कि हमने गए सो अपते देखा कि हम कई सवालों के जवाब हमारे साधकों के जवाब चवान साब ने दे के समाधान किया बस आज उसी को आगे बढ़ाते हुए हम और कुछ सवालों की जड़ी लेके हमारे चवान जी के पास पहुंचेंगे आपके प्रशन और उनके जवाब जिससे आपको न्यू डाइट सिस्टम का पूरा ग्नान हो जाए और आप उसको अच् सबी लोग न्यू डाइट सिस्टम की और आकरशित हो रहे हैं और यही हमारा ध्य है कि चवान साब भी यही चाहते हैं कि पूर्या विश्व रोगमुक्त और दवामुक्त हो जाए यही कोशिश हमारी छोटी इस कारिक्रम के द्वारा हो रही है तो चलिए हम हमारे गुरु जी श्रदेश्री चवान जी का इस प्रोग्राम में फिर से स्वागत करते हैं चवान जी बहुत बहुत नमस्कार आपको प्रणाम जी अब जैसो गैसो अपते हमने आपसे कई सवालों के जवाब लिए तो आज और कुछ प्रशन लेके हम आए हैं आपके सामने हमारे साधक जैसे जैसे प्रशन कर रहे हैं मैं आपको आपके सामने पेश कर रहा हूँ ताकि उनको संतोश मिले कि गुरु जी के मुट से उनको समाधान सुनने को मिला तो अब ये अगला प्रशन यह है चवान जी कि किडनी की डायलिसिस कई साधकों को हो रही है अब साधक जब डायलिसिस पे होता है तो एनिमा करने में डरता है क्योंकि खाने में या फिर रसाहर करना है तब ही उसको डर लगता है कि किडनी पे जादा जोर पढ़ रहा है एनीमा से भी किड्नी पे जोर पड़ता है, इसा उनका मानना है, तो ऐसी स्तीती में उनको कैसे करना चाहिए, न्यू डाइट सिस्टम, और इससे क्या परिणा मिल सकता है, ये थोड़ा विस्तार में हमारे सादक को बताईए, प्लीज, ये भी तो बहुत अच्छा सावाल है, क्योंकि आम समस्या बन गई होई, किड्नी डिजीज है सारे विश्व में, बहुत सारे लोग इससे परेशान है, डायलिकिस पे भी बहुत सारे लोग है, वो क्यों में रहना पड़ता है, नंबर नहीं लगता, खर्च भी होता है, समय भी जाता है, खुद का समय जाता है, प तो, डायलिसिस, यहां NDS कि फ़लो करके, बहुत सारोगों ने अपने डायलिसिस बंद कर दिये हैं, या तो बंद हो चुके हैं, डोक्टरों ने ही बंद कर दिया है, एक मैं एक्स्रीम केश दूगा, वाक्ति कि तो बहुत सारे केश हैं, एक्स्रीम केस जो है ऐसा है कि महाराश में रत्नागिरी डिस्टिक में दापोली में एक कांती भाई पटेल करके उमल लाइक व्यक्ति थे बुजूर्ग थे तो उनको डाइबिटीस हो गया दवाई चलते चलते अवास ठोड़ी पीजिस पे आगे क्रियेटिन बढ़ता गया और वो बंबे की ख्यातनाम हुस्पिटल में ट्रिक्मेंट ले रहे कर दवाईया चलती थी डाइलिसिस भी चलता था फिर भी क्रियेटिन बढ़ता था डाइ तो चार से 5 बार पांच से 6 से बाद छे से साथ बार यानि की हर दिन डाइलिसिस करना पड़ता था को अब तो होस्पिटलाइज ही कर दिया था कि वहाँ ही रहते थे होस्पिटल ही उनका घर हो चुका था तब एक रिएटे नाइप बढ़ते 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 अबव टेंग हो गया दस से जादा जो बिलो वन पॉइंट टू होना चाहिए तो यह फिर से दिन में दो बार डाइलिसिस करना शुरू कर दिया दिन में दू बार आप समझ सकते हैं पिर भी क्रेटिन बढ़ता गया दवायां भी बढ़ती गई अब हर दिन तिन बार डाइलिसिस होने लगा और क्रेटिन पहुंच गया क्रेटिन पहुंच गया तू जीरो ट्वेंटी या ट्वेंटी वन पर अब आप डोक्टर होने हाथ हुचे कर दिये जवाब दे दिये कि अब यह हमारे बसकी बात नहीं है जो होता था आमने कर लिया अब आप घर ले जाओ और शेवा करो तद ए घर पे दिन में तीन बार डायलिसिस चलता था करके सारे परिवार के सारे सदश्य वो जी देने के पर शेवार कर दो एक्सपर्ट हो गए चोटे बच्चे भी लेडिवी हर कोई और कोई अच्छा है अच्छे या बुरे प्रसंद पर कहीं सामाजिक सोच्छल वो इसमें नहीं जा सकते थे क्योंकि दिन में तीन बार डायलिसिस करवाना है तो यह अब उसके पास अब मैं जादा दिन जीने वाला नहीं हूं तो अभी मुझे कोई आईसी दावा दे दो जहर दे दो क्यूंकि यह मुझसे साहन नहीं हो पा रहा है उस वक्त उनको पता चला किसी ने बताया कि NDS फॉलो करने से करके देखो आपके ज़एसा केस्टो कोई नहीं होगा करके देखो तो पता चले तो उन्होंने कालुबाई से कॉंटेक्ट किया कालुबाई सावल या सूरत कालुबाई उधर गए सजाया तो उन्होंने आसमर्चता दिखाए कि हम यहां किसी के गाइड़न्स करे तो ठीक है लेकिन यहां तो कोई गाइड करने वाला नहीं है तो यह कांती भाई की बेटी और दामाद वो शूरत रहते हैं उन्होंने बताया कि आप हमारे गर पर आजाओ और शूरत में और यह कालुबाई ने जई से बताया केवल रसाहर पे रेने का एनिमा लेने का और रसाहर में भी ज्यादा से ज्यादा ज्यादा ग्रीन जूस तो इसमें कि शायद एक ही महिना हुआ होगा जो कई सालों से एक महिना में रिवस हो गया सारी दवाईयां बंदो गए क्रियेटिनाइन वन पर आ गया और अपने परिवार में एक महिने में और अपने परिवार में सभी जगे गूमने लगे अपने साथ वो अनिमा पूट लेके जाते थे अमारी किताबें भी साथ में रखते थे छन्ना रखते थे यानि कि जो एं और सभी को अपनी तरह से गित करते थे, क्योंकि उनको जो लाब मिला, वो तो इसका आनद कितना होगा, वो तो हम केवल इमेज कर सकते हैं, तो ऐसा बाइद में तो इसे बहुतर इसके पहले भी, डाइलिसिस वाले बहुते के साये हैं, और ठीट हो चुके हैं, तो गवराने क कि जरूरत नहीं है, वीगरसली सर्दा और विश्वास के साथ, फोलो करने से, चाहे डाइलिसिस हो, चाहे डाइबेटिस हो, चाहे चैंसर हो, हर कोई रोगों में फाइदा हो सकता है, क्योंकि यहां रोग की कोई ट्रीट्मेंट नहीं की जाती, यहां केवल है डीट्रॉक् क्योंकि इंपिरिटी को वज़ा से अशुदियों के कारण रोग होते हैं, तो अशुदि को ही निकाल देना है, और यह भी इतना सरल है, जो आप सब जानते हैं, तो यह किसा मैंने आपको सुनाया, जिससे आपको पता चल जाएगा, कि यह कितना कैसा भी गंबीर रोग हो, यह भी ठीक हो सकता है, बहुत ही बढ़िया, यह तो अनुभव वाकिए सब की आखे खोल देगी, जिस जिसको डायलेसिस करते होंगे, उनसे खास निवेदन की एक बार अपना के देखिए, न्यू डायट सिस्टम और यह चमतकारिक परिणाम आप भी देख सकते हैं, तो च क्या है, यह तो क्या है, जो नॉर्मल हम सभी को कहते हैं, दिन में दो बात, सुबे रात लेना है, लेकिन कोई ऐसा इमर्णसी केस है, इतना सीरियस केस है, कि जहां डोक्टोर ने जवाब दे दिया है, तो अब तो हमने भी आशा छोड़ दिये, परिवालों ने भी आशा छ किया जाए, तो जल्दी डिज्टॉक्शिफिक्शन होगा, और जल्दी आराम मिलेगा, तो उससे यह जो धारना है कि किड्नी पे ज्यादा लोड पड़ेगा, अगर ज्यादा एनिमा लोगे तो ऐसा तो कुछ नहीं है ना, किड्नी और एनिमा बढ़ियाद, इसको कोई ले प्रेग्न लेडी को नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इससे जो बच्चा है, मा के पेट में, तो इस पर दबाव आता है, तो बच्चे के शरीर को नुक्सान होता है, सरसर जूट है, यह अमने बहुत सारे परेड़ियोग किये हैं, बहुत सारी प्रिग्नेंट लेडर ने, जब से पता चला कि वो प्रेग्नेंट है, तो प्रेजिड्यों से लेना शुरू करेवा दिया, और केही काफी लोग को यह होता है कि वह किडनी की विमार्य है तो उसके ओपर जीस और पानी का लोड़ना डाले जिससे किडनी पर और जोर पड़ेगा यह सब ब्रांतियां है जो आज आपने आपके जवाब के माधियम से सब को समाधान किया कर्षी ब्राम के देखो पच्छने में जो बारी है बहुत ही कॉमन सवाल है चवान जी कि रसाहर जब करता है बंदा या सादक जो भी तो उनको नैचरल कॉल नहीं आती है ये काफी सादकों का ये प्रशन होता है तो इससे वो घबरा जाते है कि हमारा नैचरल हो गया तो इससे हम क्या करें और ये क्यों होता है ये थोड़ा बंतू वेस्टार में बताईए प्लीज ये भी तो अच्छा सवाल है चनवली हम सभी को कहते हैं कि जभी भी आप रसाहर करते हैं निर्जल उपवास ये तो रसाहर तब एनिमा अवश्य लीजिए तो जब ए प्रीजिए है तो इससी को हम निकाल देते हैं तो अभी आने वाला नहीं है तो अब अई वो ही सही है ये जब तक अ निमा चलेगा निच्रल को औह तो और श्यक्तान को कभी नहीं आएगा और नमा आना जरूरी है, नमा चले और वोह ही तो सही है लेकिन लोग ग़डरा जा तो आज हम जैसे ही खा लेते हैं, जैसे खाना पुरा होता है, तो टेबल, डाइनिंग टेबल, तो हम नहीं रखने, लेकिने के लिए, प्रास के लिए, टेबल टुएलेट, तुरंट टुएलेट जाना पड़ता है, तुरंट, तो दिन में दोर खाएं, दो बार जाना पड़ता है, तो इतना हो, क्या कहें, सफाई हो जाती है, पेट की अच्छी तरह से, के लगता है, मज़ा आ गया, तो इसी स्थिती अपने आप, शरीर के आ जाएगी, लेकिन लंबे समय तक, सही डंग से, NDS फोनों करेंगे, तो, मिलकल जी, मैं बहुत ही बढ़िया रहा ये आपका, और एक ये, मैं जब शिबिर में आया था, आपके पास, जब पहली बार, यहां से, मैं न्यू डाइट सिस्टम करने के बाद, आपके ये शिबिर में जुड़ा था, तो, वहां मैंने एक चीज बहुत ही आपसे अपना यह सीखी है, कि, फ्रूट को कैसे खाना चाहिए, जो कि, करेक्ट, 90% लोग वह गलती करते हैं, मैंने आपसे सीखा और आज तक मैं उसका पालन करता हूं, आप ग्रेप्स खाते हैं, तो, कैसे खाते हैं, यही आप हमारे दर्शकों को समझाईए, कि क्यों ऐसा खाना, क्योंकि, ब्रांती यह है, कि, फ्रूट की छिलके में जो यह फ करते हैं, तो, यही आप अनुभू हमारे दर्शकों को भी बताईए, ताकि वह सब भी चेंज करके वह ब्रांती में से बाहर आ जाए, आजी, यह सवाल अच्छा है, क्योंकि जैसे बहुत सारी ब्रांतिया, आमारे पढ़ाई में, एजुकेशन सिस्टिम ने, आमारे विज कि फाइबर जरूरी है, फाइबर खाना चीए, क्यों जरूरी है, तो वहां का आ जाता है, कि इससे बड़ी आथ की सफाई अच्छी होती है, और हम कभी सोते भी नहीं उस पर और मान लेते हैं, यह हमारी गल्ती है, हमें सूतना चीए, हमें भी बद्धी दी है, मन दिया है, तो हमें भी अपनी बुद्धी का प्रयोग करना चीए, लेकि नहीं करते हैं, जो साइंटिस ने बताया, सही, जो धर्मकुरू ने बताया, सही, तो यह ऐसा नहीं है, यहां वो सुत्र की अच्वाइश करनी चाहिए, कि हम भी किसी से कम नहीं, तो हमने खुद पर प्रयोग किया, क्यों कि, क्योंकि मुझे, जे सब भीतर से आता है, यह कहीं, बढ़े, पड़ा हूं उल्टा है, हमने यह पड़ा था, आपज़े एक फाइवर सहन was said, अजी तब तक कब्ज रही तब हमने कम लोग उतनिकि तो गण्न है, तो गण्ने में तो था बड़ है, आपज वहां तो केवल जूस लेते हैं तो इससे मुझे पता चलने लगा कि जब फाइबर का स्वभा होए फंसना जब हम चबाते हैं फाइबर है तो दांच में फंस जाता है तो हमारी जीव और हमारा मन वहीं लगा रहता है जब तक इस फाइबर को हम ना हटा दे तो जैसे जीव का स्वाद कोई पदास्ट का स्वाद है जीव तक ही सिमित है गले के नीचे उतर जाएगा तो पता नहीं चलता उसी तरह मुझे यह मालूम हुआ कि यह जो फाइबर फंसता है यह भी यहां दांत में मुह में ही पता चलता है यह गले के नीचे उतर जाएगा कि वहां ऐसा कोई सेंसेशन नहीं है तो फिर यह वहां जाके जाएं भी जाएगा वह फसेगा तो हमें पता है कि छोटिया बड़ी आत में खास तूर पे बड़ी आत में थैंब्रिया मोशन होता है तो जो भी फ्लो होता है बोजन का इसमें से एक्स्रेक करने के लिए तो यह ऐसी एक मोमेंट होती है थैंडिया मोशन की अब उसमें यह फाइबर फंस जाते हैं तो यह मोमेंट नहीं कर सकेंगे तो स्वाबा भी है कि अब पत्ना बंद हो जाएगा रस्चूसना बंद हो जाएगा शेरीर को डेफिशनसी इसलिए तो आती है और यह फंस जाता है इसलिए कब्द होती है और कब्द होती है तो वहां सड़ता है सड़ता है तो दुरगंद पैदा होती है कीरे पड़ते हैं और हम जानते हैं कि सारे रोगों का कारणयदी को यह है, root code, तो wird curds है, अर यह curds फाइबर से होती है. और हमें कहा जाता है, Fibro Maxxiumwang우 Fibro Maxxium båu, मतलब कि Maximum curds रहे और Maximum rog रहे, यह किसी का दंता चलाने के लिए है? हमें सब कुछ करना है? तो यह जब से हमें पता चला हमने केवल जूस किना शुरू कर दिया और में आधर मिला स्रीमत बगवत गीता से स्रीमत बगवत गीता में अध्याई 17 में लोक आयट में कहा गया है कि सात्विक जनों को प्रिया ऐसा भुजन रसाहार इस से उम्र बढ़ती है देखो हम मांते हैं उम्र ना ज्यादा होती है ना कम होती है यह भी एक ब्रांती है इससे उम्र बढ़ती है यह प्रमान है और ना केवल उम्र बढ़ती है लेकिन ताकत बढ़ती है इतना ही नहीं सुखाकारी बढ़ती है क्योंकि हमें समय ज्यादा मिल जाएगा आमें आप्डास बढ़ जाएगी, तो हमारी सुखाकारी बढ़ना ही है, और जो गलत कारिय करते थे, वो बंद हो जाएगा, व्यसंद बंद हो जाएगे, तो यह सभी रसाहर का प्रभाव है, और फाइबर खाने से, इससे उल्टा है, यानि की कभ्द होना, रोग होने, और रोग हो तो एफिशेंसी काम हो जाती है इस्पिचाल में दाखलोना होता है तो हम तो क्या हमारे रिष्टिदारों का भी समय उदर लगता है तो यह सारी समस्याई फाइबर के हिसाब से हैं तो आप हम कहते हैं कि रश ही सही है फाइबर गलब है यानि कि फाइबर लेस फूड खाना व पशूओं के लिए हम नहीं कहते हैं क्योंकि उनकी रचना ही कोई और है देखो पशूओं को जैसे हमें एक स्टमद दिया गया और वो छोटा सा जबकि पशूओं को बड़े बड़े चार स्टमद दिये गया है तो वहां ए फाइबर वो भी निकाल देते हैं आप जिसको गुजराती में हम ओगाह केते हैं तो जब मैं ऐसा खाता हूं ऐसे निकाल देता हूं तो मेरी पत्नी भी वह कहते है कि यह क्या पशूओं की तरह ओगाह निकालते हो सामने वाले देखने वाले को कैसा लगेगा मैं कहता हूं देखने वाले की चिंता चलोर करनी चाह तो यह हमारा अनुभू है जो आपका भी है मैंने भी जब आपको देखा था शिविर में तो मैं भी एक बार तो परेशान रहा कि यह ऐसे कैसे खा रहे हैं तो मुझे खाज वो प्रताब भाई ले गए थे आपके पास कि देखो वो कैसे खाते आप इनसे सीखो तो मैं देख कि आप अंगुर खा रहे थे और चिल के उसको रस चूसके फिर फेक दे रहे थे तो मैं बुला अंगुर भी नहीं लेना चाहिए अंदर तो मुझे बड़ा ताजुब वहा था और उस दिन के बाद मैंने आज तक अंगुर पूरी नहीं खाई मैं हमेशा आपकी तरह खाता प्ला मैं हुव क्टर्ट ले ना है और तो बच जाता है उसको बार कर देना है जिए आपके जवाब सुनके ऐसा लगईना कि सुनते ही रहो आपको और इतना गणान ले लूँ आपसे लेकिन समय की मर्यादा है तो मैं यहां पे आपसे विदाई लूँगा और आपका फिर स बहुत-बहुत धन्यवाद करूंगा लेकिन अगले हथे फिर हम जुड़ेंगे अगर आप समय दोगे तो फिर से हम कुछ सवालों की बहुचार लेते हुए आपके पास हमारे सादोकों का समाधान लेने जरूर आएंगे तो बस इसे के साथ आपसे मैं धन्यवाद करते हुए आपसे इजाजत लेता हूं और पलविंदर जी का भी जाते जाते दन्यवाद करता हूं जो इसके चालक है और हमारे जजदीप जी जो हमेशा इंपूर्ट द्वारा इस प्रोग्राम को सजाते हैं तो जाते जाते अगर आपको आपको आंत में कहें कि रहस इतना तो हम जब सभीकों खिलाते हैं तो अंगर्षे में तुम्हें और क्या दू में यृण सीज़ डोसा तो यह सैक रिक्ली आदत पलद जाए तुम्हें रसवाद अरक्याद तुम्हेंकि आदत न्यवाद तन्यवाद्वाद ऑब eleg नाम बहुत बहुत धन्यवाद जी बहुत बहुत धन्यवाद, Thank you so much. धन्यवाद जस्दीब जी आपका भी बल्विंदर जी सभी का धन्यवाद करते हुए अगले अपते इसी समय इसी चैनल पे फिर मिलेंगे और ऐसे कुछ आपके लिए कुछ प्रशनों के समाधन हम जवान जी के माध्यम से ले आएंगे धन्यवाद जी के खुट की भी फिक्र कर सके अपनी सेहत की फिक्र कर सके इसका कभी मौका ही नहीं मिलता बस दवाईयों का बोज लिए चलते जाते हैं पर अब आपको यह दवाईयों का बोज नहीं उठाना पड़ेगा टीवी नजरिया में बात होगी आपकी तंदुरुस्ती की, सेल्फ हीलिंग की, एक्सपर्ट रवीन कोटक द्वारा आपकी सेहत पर अपना नजरिया पेश किया जाएगा और दूसरा बेनिफित मेरे यह था कि जो पीरिट पेइन है मेरी वो बिल्कुल खतम हो गई है तीसरा बेनिफित यह था कि मेरे सर यह एंटियस फॉलो करने से बहुत है लॉस्त हो था इतने मेरे हैर लॉस्त हो था कि I always used to go out of my house to comb my hair because if I would comb my hair in the house there would be hair all over the carpet which was very annoying, very frustrating लेकिन अब मैं I can comb anywhere I like because there is no hair loss at all I have lost 14 kilos 10 weeks हुआ है मैंने 11 kg लोस्त किया है IGP recommended me that I should follow Reveal, Kotex, NDS अच्छो सुनने को मिला हो बहुत मैंद चेंजिंग है I found it very inspirational मैंने 2.5 months से new diet system start किया I have lost 13 kg एक महिने में आपकी पूरी कायब पलट हो जाएगी तन्यवाद Only on TV नजरिया के टॉक शो तंदुरुस्ती The Self Healing में बिना दवाईयों और बिना पैसों के Permanent समधान